गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं Lesson-8, जो कि रीडिंग स्किल हमने इसका कवर कर लिया है, राइट। आपने और हमने मिलकर इसका रीडिंग स्किल कवर कर लिया है। The Hare on the moon, इस स्टोरी को काफ़ी अच्छे से हमने कवर किया है। आज की इस ऑनलाइन क्लास में हम लोग देखने वाले हैं रीडिंग कंप्रीहेंशन से जुड़े जितने भी इसके, अ, एक्सरसाइज दिए हुए हैं, जितने भी इसके क्वेश्चन आंसर है, ट्रू फॉल्स है, वोकैबुलरी है, ग्रामर पोर्शन है, ये सभी को डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको पीडीएफ के माध्यम से इसके नोट्स आपको मिल गए होंगे, क्वेश्चन आंसर सभी मिल गए होंगे, राइट। तो डायरेक्ट हम लोग बी पे डिस्कस करते हैं यहाँ से, राइट। तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन आंसर बना लेना है, उसके बाद यहाँ पे ट्रू फॉल्स हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या लिखा हुआ है, राइट ट्रू और फॉल्स इन the bracket. ये जो ब्रैकेट दिया हुआ है, है ना, इसमें हमें ट्रू और फॉल्स बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the hermit was not hungry. जो हर्मिट था यानी कि संन्यासी था वो भूखा नहीं था। नहीं, ये गलत है, ये बात गलत है, वो तो भूखा था, है ना। दूसरा question, the monkey offered him nuts. जो बंदर था उसने क्या ऑफर किया संन्यासी को? संन्यासी को नट्स के लिए ऑफर किया, बिल्कुल हाँ, नट्स ही तो था, यानी कि मूंगफली, है ना। अब तीसरा में the hermit was kind animal, sorry the hare, the hare was a kind animal. जो खरगोश था वो एक दयालु जानवर था, बिल्कुल दयालु था, इसीलिए तो वो आग में कूद गया, इसलिए। आगे चौथा नंबर, the otter यानी उदबिलाव, the otter offer nothing to the hermit. Otter ने, अ, संन्यासी को कुछ भी नहीं दिया, कुछ भी ऑफर नहीं किया, नहीं, बिल्कुल नहीं। ऑटर ने सबसे पहले मछली के लिए, अ, अ, दी कहा था, ये गलत है, है ना। बोल रहा है कि नथिंग, तो कुछ भी नहीं किया, नहीं किया था, है ना, तो ये स्टेटमेंट गलत है। आगे पांचवा number, the hermit enjoy eating fish. जो संन्यासी था वो मछली खाकर एंजॉय किया, ये गलत है, ये गलत बात है, है ना। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, अ, सिक्स पे, the hermit ate the grass. जो हर्मिट था, जो संन्यासी था, वो घास खाया, ये भी गलत है, राइट। आपको पता चल रहा होगा। The hermit was an angel. जो संन्यासी था वो क्या एंजल था या देवदूत था वो, है ना। ऐसा पूछ रहा है, हर्मिट जो संन्यासी था वो देवदूत था, तो बिल्कुल देवदूत था वो, तो इसमें क्या होगा, सही होगा, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखते हैं वोकैबुलरी में हमें क्या करना है। वोकैबुलरी में यहाँ पे देखे दिया हुआ है कि separate the animals given in the box according to the food they eat. क्या करना है, ये जो बॉक्स में, ये जो बॉक्स दिया हुआ है इसमें cat, horse, dog, tiger, elephant, hare, deer, lion, wolf, cow, goat, camel, ये सब का नाम दिया हुआ है।
तो अकॉर्डिंग टू इसके फूड के अनुसार, है ना, इसके खान पान के अनुसार इसको क्या करना है, इनको अलग करना है। सेपरेट मतलब होता है अलग करना, ठीक है। अब आगे देखो, put them in the column given below, you can more animal and you can add, you can add more animal, आप और भी एनिमल को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो इसी में देख लेते हैं हम लोग। जैसे कैट है, क्या है, कैट है। तो कैट आप मुझे बताओ, यहाँ पे दो तरह का आपको, तीन तरह का इसमें डिवीज़न किया गया है, राइट। एक शाकाहारी मांसाहारी और एक शाकाहारी और मांसाहारी, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ईट ओनली प्लांट, वैसा जो केवल प्लांट्स खाते हैं, राइट, उसको हेर्बीवोरस बोलते हैं, ठीक है। और कार्निवोरस बोलते हैं जो मांसाहारी होते हैं, जो मांस खाते हैं, और जो दोनों खाते हैं, शाकाहारी और मांसाहारी, ईट बोथ, है ना, बोथ दोनों खाते हैं, शाकाहारी भी और मांसाहारी दोनों खाते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओमनीवोरस बोलते हैं, ठीक है। याद रखना, ये शाकाहारी, ये मांसाहारी और ये शाकाहारी मांसाहारी दोनों के लिए, ठीक है। तो चलो अब मैं यहाँ से शुरू करता हूँ। कैट, कैट क्या है, कैट शाकाहारी मांसाहारी या फिर दोनों शाकाहारी मांसाहारी, तो इसमें लिखेंगे कैट। कैट जो है वो शाकाहारी भी खाता है मांसाहारी भी खाता है। डॉग, डॉग भी क्या है, शाकाहारी मांसाहारी दोनों खाता है, ठीक है, ये हो गया। अब चलिए घोड़ा, सॉरी हॉर्स, हॉर्स कहाँ आएगा, इसमें आएगा, है ना। हॉर्स शाकाहारी होता है, ये मांस कभी नहीं खाता। एलिफेंट, है ना, इसमें आएगा E L E P H A N T. या मैं यहाँ पे वो कर दे रहा हूँ, आप लोग इसको अच्छे से वर्ड मीनिंग लिख लेना यहाँ पे, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे और बता दे रहा हूँ कौन कहाँ पे आएगा, ये चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। खरगोश, खरगोश क्या है, घास खाता है, तो कहाँ पे आएगा, इसमें आएगा एच ए आर ई, ठीक है, जो घास वास खाते हैं, ठीक है। डियर, डियर मतलब क्या होता है, हिरन, हिरन भी क्या करता है, घास खाता है, तो D double E R deer, ठीक है। अब लायन, लायन क्या है, मांसाहारी है, तो L I O N lion, ठीक है, लायन हो गया। और लायन के साथ और भी जोड़ सकते हैं टाइगर, है ना, अपने मन से भी लिख सकते हैं लायन, टाइगर। और मांसाहारी में कौन है, वोल्फ, डब्ल्यू ए, वोल्फ मतलब क्या होता है, भेड़िया, डब्ल्यू एल एफ, वोल्फ भी इसी में आएगा, ठीक है, ये हो गया। काऊ, काऊ क्या है, शाकाहारी है या मांसाहारी, शाकाहारी है, ये हार्बीवोरस, तो सी ओ डब्ल्यू काऊ को इसमें लिखेंगे, ठीक है। गॉट <clears throat> बकरी, जी ओ ए टी, गॉट मतलब बकरी, बकरी क्या है, शाकाहारी है, उसको देखे वो घास पत्ती खाता है, वो मांस मछली नहीं खाता, उसको कभी चिकन खाते देखे हो नहीं ना, है ना। अब कैमल, कैमल मतलब क्या होता है, ऊँट, ऊँट भी क्या है, ये भी शाकाहारी है, ये भी शाकाहारी है, है ना। तो ये हो गया इसका <clears throat> वोकैबुलरी पार्ट। अब हम लोग देखने वाले हैं ग्रामर पार्ट, ठीक है। तो ग्रामर पार्ट।